प्रश्न सात, रिया और राहुल पिकनिक पिकनिक पर गए। उनकी मां ने उन्हें पाँच लीटर पानी वाली एक बोतल दी। रिया ने कुल पानी का तीन बटा पाँच उपयोग किया, शेष पानी राहुल ने पिया। रिया ने कितना पानी पिया? पानी की कुल मात्रा का कितना हिस्सा राहुल ने पिया? तो प्रश्न सात का पहला देखिए, तो उनकी मां ने उन्हें पाँच लीटर पानी वाली एक बोतल दी। रिया ने कुल पानी का तीन बटा पाँच उपयोग किया। तो पहला में क्या कह रहा है, रिया ने कितना पानी पिया? तो रिया जो है कुल पानी का यानी पाँच लीटर का, पाँच लीटर का कितना उपयोग किया है? तीन बटा पाँच। पाँच लीटर का तीन बटा पाँच, रिया ने पाँच लीटर का तीन बटा पाँच उपयोग किया है, ठीक है, यानी कुल पानी का तीन बटा पाँच। तो देखिए कुल पानी कितना है? पाँच लीटर, तो पाँच लीटर का तीन बटा पाँच यानी पाँच गुना तीन बटा पाँच लिख लेंगे। का मतलब क्या होता है? गुना। तो पाँच से पाँच कट गया यानी तीन लीटर, कितना आ गया? तीन लीटर। तो रिया ने तीन लीटर पानी उपयोग किया है, यानी रिया ने तीन लीटर पानी पिया है, ठीक है। तो पहला में क्या पूछ रहा था कि रिया ने कितना पानी पिया, तो रिया ने तीन लीटर पानी पिया है। तो देखिए कुल पानी का, रिया ने कुल पानी का तीन बटा पाँच उपयोग किया, तो कुल पानी कितना है? पाँच लीटर। तो कुल पानी का तीन बटा पाँच यानी पाँच लीटर का तीन बटा पाँच, तो पाँच गुना तीन बटा पाँच लिख लेंगे। पाँच से पाँच कट गया, क्या बचा? तीन लीटर, तीन बचा, यानी तीन लीटर रिया ने पानी पिया है। तो पहला का उत्तर मिल चुका है। दूसरा, पानी का कुल मात्रा का कितना हिस्सा राहुल ने पिया? पानी की कुल मात्रा का कितना हिस्सा राहुल ने पिया? तो लिखेंगे माना, माना पानी, पानी की कुल मात्रा, पानी की कुल मात्रा का एक्स हिस्सा, एक्स हिस्सा राहुल ने पिया है। हम क्या मान लेंगे कि पानी की कुल मात्रा का एक्स हिस्सा राहुल ने पिया है। तो पूछ रहा है पानी की कुल मात्रा का कितना हिस्सा राहुल ने पिया है, तो उसको हम एक्स मान लेंगे, यानी पानी की कुल मात्रा का एक्स हिस्सा राहुल ने पिया है, इसको हम एक्स मान लेंगे, ठीक है। अब अतः अब देखिए पानी की कुल मात्रा, पानी की कुल मात्रा कितना है, तो पानी जो है राहुल की माँ ने पाँच लीटर पानी ले गई है पीने के लिए, तो कुल मात्रा कितना हुआ? पाँच। तो पाँच का तो पाँच का एक्स हिस्सा यानी पाँच का एक्स बराबर, अब देखिए रिया कितना पी है, तीन लीटर, तो रिया कितना पी है, तीन लीटर, यानी पाँच में से तीन लीटर को घटा देंगे तो पाँच में पाँच लीटर में से तीन लीटर को घटा देंगे तो क्या निकल जाएगा, राहुल ने जितना पानी पिया है वह निकल जाएगा। तो पाँच में से तीन गया दो, देखिए तीन लीटर कौन पी है, रिया, और कुल पाँच लीटर है तो दो लीटर राहुल ने पिया है, क्योंकि तीन लीटर पाँच लीटर पानी है जिसमें कि तीन लीटर खत्म कर दी है रिया ने, तो कितना बचा, दो लीटर, यानी पाँच में से तीन को घटा देंगे तो हो जाएगा पाँच का एक्स यानी पाँच एक्स बराबर क्या हो गया, पाँच में से तीन गया दो। देखिए पाँच लीटर पानी है, तीन लीटर रिया ने पी, तो पाँच में से तीन घटा देंगे तो यानी दो लीटर कौन पिया, राहुल। तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, अतः एक्स बराबर हो जाएगा दो बटा पाँच। तो देखिए दो बटा पाँच इसका उत्तर आ चुका है। तो क्या पूछ रहा था कि पानी की कुल मात्रा का कितना हिस्सा राहुल ने पिया है, तो दो बटा पाँच लिखेंगे। ये कैसे हुआ, देखिए पाँच एक्स है, बराबर के बाएं तरफ क्या है, पाँच एक्स, यानी एक्स के साथ पाँच गुना हो रहा है, एक्स के साथ पाँच गुना हो रहा है, तो पाँच को बायां से दायां तरफ करेंगे तो भाग में हो जाएगा, यानी एक्स बराबर दो बटा पाँच, एक्स बराबर दो बटा पाँच। तो पानी की कुल मात्रा का दो बटा पाँच हिस्सा राहुल ने पिया है। तो इस तरह हम इसको हल करेंगे, ठीक है। तो पानी की कुल मात्रा का एक हिस्सा राहुल ने पिया, ये हम माने थे, तो एक्स बराबर कितना आ गया, दो बटा पाँच, यानी दो बटा पाँच हिस्सा राहुल ने पिया है। प्रश्न आठ ज्ञात करें। प्रश्न आठ का पहला क्या है, एक दिन का, एक दिन का पाँच बटा छः, एक दिन का पाँच बटा छः घंटों में, घंटों में, तो एक दिन का पाँच बटा छः घंटों में ज्ञात करना है, ठीक है। तो एक दिन का पाँच बटा छः कितना होगा, तो एक दिन में चौबीस घंटा होता है, एक दिन में चौबीस घंटा होता है, तो चौबीस का पाँच बटा छः यानी का मतलब गुना, तो घंटों में ज्ञात करना है तो पहले दिन को घंटा में बदल लेंगे, ठीक है। तो एक दिन का पाँच बटा छः घंटों में ज्ञात करना है, तो एक दिन में चौबीस घंटा होता है, का मतलब होता है गुना, तो चौबीस गुना पाँच बटा छः, तो छः चौक चौबीस यानी चार पचे बीस, चार पचे बीस घंटा हो जाएगा। तो एक दिन का पाँच बटा छः कितना होगा, बीस घंटा। एक दिन का पाँच बटा छः होगा बीस घंटा। दूसरा, एक घंटे का दो बटा तीन मिनट में ज्ञात करना है। क्या में ज्ञात करना है, मिनट में। तो एक घंटे का दो बटा तीन मिनट में ज्ञात करना है, तो एक घंटे का दो बटा तीन कितना मिनट होगा, तो एक घंटे में साठ मिनट होता है। देखिए मिनट में ज्ञात करना है, इसलिए घंटा को मिनट में बदल देंगे। तो एक घंटा में साठ मिनट होता है, का मतलब होता है गुना, तो साठ का दो बटा तीन, साठ का दो बटा तीन कितना होगा, तो गुना में है तो तिरछा काट लेंगे, तीन तीन दूना छः यानी बीस, बीस तिया साठ, तो बीस दूना क्या हो जाएगा चालीस। तो एक घंटे का दो बटा तीन कितना मिनट होगा, चालीस मिनट। एक घंटे का दो बटा तीन कितना होगा, चालीस मिनट। तीसरा, एक घंटे का दो बटा तीन कितना मिनट होगा, चालीस मिनट। तीसरा, एक सप्ताह का, एक सप्ताह, एक सप्ताह का दो बटा सात दिन में, क्या में बदलना है, दिन में। तो एक सप्ताह का दो बटा सात तो दिन में बदलना है, इसलिए सप्ताह को पहले दिन में बदलेंगे। तो एक सप्ताह में सात दिन होता है, का मतलब होता है गुना, तो सात गुना दो बटा सात, सात गुना दो बटा सात, तो एक सप्ताह में सात दिन होता है, का मतलब हो गया गुना, तो एक सप्ताह का दो बटा सात दिन, ये एक सप्ताह का दो बटा सात दिन में बदलना है, इसीलिए सप्ताह को दिन में बदले हैं। तो एक सप्ताह का दो बटा सात, तो सात गुना दो बटा सात लिख लेंगे, सात से सात कट गया, क्या बचा, तो दो दिन। तो एक सप्ताह का दो बटा सात क्या होगा, दो दिन। एक सप्ताह का दो बटा सात होगा दो दिन। चौथा, एक किलोग्राम का, एक किलोग्राम का तीन बटा पाँच क्या में बदलना है, तो ग्राम में। एक किलोग्राम का तीन बटा पाँच ग्राम में बदलना है, तो एक किलोग्राम को पहले ग्राम में बदलेंगे, तो एक किलोग्राम का तीन बटा पाँच कैसे निकलेगा, तो देखिए एक किलोग्राम का तीन बटा पाँच और यहाँ पे लिखा हुआ है ग्राम में, तो पहले किलोग्राम को ग्राम में बदल लेंगे। तो एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम होता है, कितना होता है, एक हज़ार ग्राम। तो एक किलोग्राम को बदल देंगे ग्राम में, का मतलब होता है गुना, और तीन बटा पाँच, तो एक हज़ार गुना तीन बटा पाँच, पाँच से एक हज़ार को काट देंगे, पाँच दूना दस यानी दो सौ पचे एक हज़ार, तो दो सौ तिया छः सौ, तो एक किलोग्राम का तीन बटा पाँच क्या हो जाएगा, छः सौ ग्राम। एक किलोग्राम का तीन बटा पाँच क्या हो जाएगा, छः सौ ग्राम। पांचवा, एक वर्ष का, एक वर्ष का तीन बटा पाँच दिन में, दिन में इसको बदलना है। देखिए एक वर्ष का तीन बटा पाँच क्या में बदलना, बदलना है, दिन में। तो एक वर्ष को पहले दिन में बदल देंगे, तो एक वर्ष में तीन सौ पैंसठ दिन होता है, एक वर्ष में, तो एक वर्ष में तीन सौ पैंसठ दिन होता है, तो वर्ष को पहले दिन में बदल देंगे, का मतलब होता है गुना तीन बटा पाँच, तो तीन सौ पैंसठ गुना तीन बटा पाँच लिख लेंगे, पाँच से तीन सौ पैंसठ को काट देंगे, पाँच सते पैंतीस, एक इधर गया तो पंद्रह हो गया, तो पाँच तिया पंद्रह यानी कितना आ गया, तीन तिहाई नौ, सात तिया इक्कीस, यानी दो सौ उन्नीस दिन। तो एक वर्ष का तीन बटा पाँच कितना होगा, दो सौ उन्नीस दिन। एक वर्ष का तीन बटा पाँच क्या होगा, दो सौ उन्नीस दिन। प्रश्न नौ, एक आयताकार आंगन पाँच पूर्णांक एक बटा चार मीटर लंबा और एक पूर्णांक एक बटा सात मीटर चौड़ा है, तो आंगन का परिमाप ज्ञात करें। तो एक आयताकार आंगन कितना मीटर लंबा है, पाँच पूर्णांक एक बटा चार मीटर लंबा है और एक पूर्णांक एक बटा सात मीटर चौड़ा है, तो आंगन का परिमाप ज्ञात करना है। तो देखिए परिमाप बराबर क्या हो जाएगा, आंगन का परिमाप, तो परिमाप बराबर हो जाएगा दो गुना पाँच पूर्णांक एक बटा चार जोड़ दो गुना एक पूर्णांक एक बटा सात, इस तरह लिख लेंगे। तो देखिए आयताकार आंगन है, तो आयताकार यानी आयत के जैसा है, तो लंबाई और चौड़ाई होगा, ठीक है। तो लंबाई को दो से गुना करेंगे और चौड़ाई को भी दो से गुना करेंगे, क्योंकि आयताकार आंगन है तो लंबाई और चौड़ाई होगा। तो लंबाई को दो से गुना करेंगे और चौड़ाई को भी दो से गुना करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि देखिए तो आंगन इस तरह का होगा, आयताकार है यानी आयत के जैसा है, इस तरह का होगा। मान लीजिए ये आंगन है जिसका लंबाई कितना है पाँच पूर्णांक एक बटा चार मीटर और चौड़ाई है एक पूर्णांक एक बटा सात मीटर, ठीक है। ये लंबाई है और ये चौड़ाई, चौड़ाई छोटा होता है, लंबाई बड़ा होता है। अब देखिए ये पाँच पूर्णांक एक बटा चार मीटर है तो ये भी पाँच पूर्णांक एक बटा चार मीटर होगा। अब ये चौड़ाई है तो ये भी, ये कितना है एक पूर्णांक एक बटा सात मीटर, तो ये भी एक पूर्णांक एक बटा सात मीटर होगा, ठीक है। तो देखिए दो दो बार आ रहा है, तो परिमाप का मतलब हुआ ये पूरा को जोड़ना है, तो पाँच पूर्णांक एक बटा चार और पाँच पूर्णांक एक बटा चार, तो दो गुना पाँच पूर्णांक एक बटा चार कर दिए हैं, फिर जोड़ देंगे। फिर यहाँ भी देखिए दो बार है इसलिए दो गुना एक पूर्णांक एक बटा सात किए हैं, तो दो बार है इसलिए दो से गुना किए हैं और बीच में जोड़ का चिन्ह। अब इसको हल कर लेते हैं, तो दो गुना पाँच चौक बीस, बीस एक इक्कीस, इक्कीस बटा चार जोड़ दो गुना सात गुना एक सात, सात एक आठ, आठ बटा सात, तो दो दूना चार कट गया, दो दूना चार। तो देखिए पाँच चौक बीस, बीस एक इक्कीस, इक्कीस बटा चार लिख लेंगे, तो दो से चार कट गया दो बार में, क्या बचा इक्कीस बटा दो जोड़ इक्कीस बटा दो जोड़ आठ दूनी सोलह बटा सात, सोलह बटा सात, तो इक्कीस बटा दो जोड़ सोलह बटा सात, इस तरह लिख लेंगे। सात और दो का लघुत्तम क्या होगा, सात दूना चौदह, सात दूना चौदह, तो दो सत्ते चौदह, तो इक्कीस सत्ते एक सौ सैंतालीस जोड़ सात दूना चौदह, तो सोलह दूना बत्तीस। अब इसको जोड़ेंगे, सात दो नौ, चार तीन सात, एक, एक सौ उनहत्तर बटा चौदह, अब इसको भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा, तो चौदह गुना एक चौदह, तीन इधर गया उनचालीस हो गया, तो चौदह दूना अट्ठाईस, अट्ठाईस दस अड़तीस एक उनचालीस, यानी ग्यारह आएगा शेषफल। तो ग्यारह को यहाँ पे लिख देंगे, चौदह को यहाँ पे लिख देंगे और भागफल हो गया बारह, तो बारह पूर्णांक ग्यारह बटा चौदह मीटर इसका परिमाप होगा। तो आयताकार आंगन का परिमाप कितना होगा, बारह पूर्णांक ग्यारह बटा चौदह मीटर। फिर से इसको समझ लेते हैं। तो देखिए परिमाप बराबर क्या हो जाएगा, दो गुना लंबाई जोड़ दो गुना चौड़ाई, ठीक है। तो लंबाई को दो से गुना कर देंगे और चौड़ाई को भी दो से गुना करेंगे, क्योंकि आयताकार आंगन है तो इसलिए लंबाई को दो से गुना करेंगे और चौड़ाई को भी दो से गुना करेंगे। तो गुना करने पे आ गया इक्कीस बटा दो और यहाँ पे आ गया सोलह बटा सात। अब इसको जोड़ेंगे तो लघुत्तम लेकर के जोड़ेंगे तो हो जाएगा एक सौ उन, एक सौ उनासी बटा चौदह, जो कि हो जाएगा बारह पूर्णांक ग्यारह बटा चौदह मीटर। तो आयताकार आंगन का परिमाप कितना हो गया, बारह पूर्णांक ग्यारह बटा चौदह मीटर।